नमस्ते दोस्तों आज हम साबू दाना के खिचडी बनाएगी जो बहुत जादा टेस्टी लगती है और इसको ब्रत में खाया जाता है ऐसे भी बना सकते हैं लेकिन ये ब्रत वाली खिचडी है उसके लिए सबसे पहले आलू को छील लिया है इस तरह से छील के बड़िया जारी करने में लगता है देखिए पांच छोटे साइस की आलू ले लिया इनको इस तरह से काट लेना है और 200 ग्राम साबू दाना ने लिया था उसको भीगो देना है चार पास घंटा के लिए अच्छे से पहले धो लेना तब भीगोना है पानी बहुत ज्यादा नहीं डाल हो गया है अब काली मिर्च और जीरा को भून लेना है हलकी आज पर भून लेना है इससे बहुत अच्छा फ्लेवार आता है कि चड़ी में एक बार इस तरह से जरूर बनाईएगा अब इसको पूट लेना है दरदरा अब कड़ाही में देशी घी डाल देना है दो चम्मत देशी घी है अब इसमें मौमफली डाल देना है धीमी आज पर इसको पका लेना है मौमफली को अब इनको भी निकाल लेना है अब आलू को भी पका लेना इसी घी में अच्छे से चला देना है और मीडियम फ्लेम पे पका लेना ढग देना जिससे बहुत जल्दी पक जाती है आलू तब तक इसको कूट लेना है ठंडा हो गया ठंडा होने के बाद ही कूटे तो बहुत अच्छे से कूट जाता है अब इसको निकाल के रख लेना है अब आलू चेक कर लेना है ट्माटर भी डालेंगे अगर आप लोग खाते हैं तो ट्माटर डाल सकते हैं बहुत टेस्टी लगता है थोड़ा था खटास हो जाती है इसमें टामाटर जब भी डाले छील की डाले छोटे छोटे पीसेज में काट लेना है देखिए आलू भी अच्छे से पक चुकी है बड़ी हासा कलार आज चुका है लाल-लाल हो गई है आलू अब इनको भी निकाल लेना है देखिए कितनी बड़ी हा लाल-लाल पक गई है आलू बड़ी है से क्रिस्पी हो गई है अब हरी मिर्ची डाल देना है थोड़ा सा घी और डाल देना क्योंकि कम लग रहा है अब करी पत्ता कि किस्मिस डाल दिया है किस्मिस से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है खट्टा मिठा अब साबू दाना डाल देना देखिए कितना अलग-अलग है साबू दाना इस तरह सो होना चाहिए तो बहुत अच्छी खिचड़ी बनती है बिल्कुल खिली-खिली बनती है अलग-अलग बनती है टमाटर डाल देना अगर टमाटर गलाना चाहते हैं तो पहले भी डाल सकते हैं लेकिन इस तरह से क्रंची रहते तो बहुत अच्छा लगता है अब मसाला डाल देना है जीरा और काली मिर्च वाला आलू दाना डाल देना इसी समय और पहले अच्छे से मिक्स कर देना है अभी नमक बाकी रह गया है अब नमक डाल देना है टेस्ट कार्डिंग सेंधा नमक डालना है ब्रत में बना रहे हैं तो फिर चला देना है अगर इसको लोहिक कडाहीं बनाएंगे तो बहुत अच्छी लगती है हलकी कडाही तो चिपक जा रहा है मोटी तली वाली कडाही लेंगे तो बहुत अच्छी बनती है अब धग देना दो मिनट के लिए और धीमी आज पिर रखना इसको नहीं तो नीचे से चिपक जाएगी धगना बहुत जरूर रहता है क्योंकि नमक भी अच्छे से गल जाता है और अच्छे से मिक्स हो जाती है खिचड़ी देखिए बनके तैयार हो चुकी कितनी बड़ी है खिचड़ी लग रही है खाने में बहुत ज्यादा हेल्दी होती है और जल्दी भूंक नहीं लगती है कितनी कलरफुल लग रही है खिचड़ी अब सर्व कर देना है उताल लेना है इसको आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा और सेयर कीजिएगा देखे एक एक दाना खिला खिला बनाई इस तरह से बनाएंगे तो बहुत टेस्टी किचड़ी लगती है अच्छी लगती है खाने में आलू भी बड़ीहा सफक जाते है इस तरह से वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ